Hello dear students, welcome to DJ nath creation. So आज हम करने वाले हैं एक्सरसाइज 3.7 का Question Number 4 and Question Number 1 2 3 हम ऑलरेडी हम पहले ही वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं। एंड हमारे यहाँ पर रेगुलरली रोज़ मैथ्स क्लास होता है एंड उसी के साथ मंडे को मैथ्स, ट्यूसडे को साइंस एंड वेडनेसडे को इंग्लिश, फिर से थर्सडे को मैथ्स, साइंस, इंग्लिश। रेगुलरली यहाँ पर तुम्हें मैथ्स, इंग्लिश एंड साइंस का वीडियोस मिलता रहेगा। एंड अगर कोई भी डाउट है बच्चों तो comment section पर कमेंट करके भी बता सकते हो। तो जल्दी से शुरू करते हैं। आज हम करेंगे Question Number 4। Question Number 4 देखो बच्चों क्या बोला गया है, determine the smallest 3 digit number. 3 digit number हमें पता है, तो जैसे कि ये वाला क्या है 100, ये क्या है 3 डिजिट नंबर है, which is exactly divisible by 6 8 12। तो ऐसे 3 डिजिट वाला नंबर निकालना है जो कि 6 से भी डिवाइड होगा, 8 से भी डिवाइड होगा एंड 12 से भी डिवाइड होगा। एंड उसी के साथ साथ क्या होना है, स्मॉलेस्ट होना है, छोटा होना है, वो छोटा नंबर होना है 3 डिजिट वाला। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, 6, 8 एंड 12 का हम निकालेंगे एलसीएम। टू, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, टू सिक्स जा ट्वेल्व। फिर से इसे काटेंगे, 3 का 3 रह जाएगा, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री बचा टू, थ्री वन जा थ्री, तो टू वन जा टू। तब ये सभी को हम क्या करेंगे, ये सभी को हम कर देंगे मल्टीप्लाई। ओके, तो मल्टीप्लाई करने से two into two into three into two करने से कितना आएगा, टू टू जा four into three into two, four three जा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर। तो हम डायरेक्टली हम लिख लेंगे 24। तो हम मल्टीप्लाई करके कितना लिख लेंगे, टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, तो 24 आया। तो अभी हम क्या करेंगे, 24 का टेबल लिख लो बच्चों। तो 24 का टेबल अगर लिखेंगे, 25 मैं लिख लेता हूँ सेवन जा, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, सेवन टू जा फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन। ओके, तो हमें क्या बोला है, स्मॉलेस्ट बोला है। ओके, 24 एट जा, तो ये देखो ज़्यादा ज़्यादा आ रहा है, हमें तो स्मॉलेस्ट बोला गया था, तो इससे हम और क्या कर लेते हैं, 24 से और स्मॉल नंबर हम ले लेते हैं। ओके, 7 के जगह पर हम ले लेते हैं 3, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री टू जा सिक्स वन सेवन, तो कितना आया 72 आया। नेक्स्ट हम क्या करते हैं, 24 फोर जा लेके देखते हैं, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर टू जा एट, वन नाइन, नाइन्टी सिक्स आया। ओके, ट्वेंटी फोर फाइव जा लेके देखते हैं, फोर फाइव जा ट्वेंटी फाइव, टू जा टेन, इलेवन, ट्वेल्व। तो देखो ट्वेंटी फोर का टेबल में यही वाला जो थ्री डिजिट वाला नंबर है जो कि स्मॉलेस्ट नंबर है। एंड अगर ट्वेंटी फोर से हम क्यों मल्टीप्लाई किए थे, बिकॉज ट्वेंटी फोर क्या है, इनका कॉमन फैक्टर था जो कि सिक्स से भी डिवाइड होगा, एट से भी डिवाइड होगा एंड ट्वेल्व से भी डिवाइड होगा। तो हमें क्वेश्चन में क्या बोला था, the smallest three digit number which is exactly divisible by six, eight and twelve. Okay, तो सिक्स, एट एंड ट्वेल्व में अगर हम देखेंगे तो ये कौन सा है, सिक्स एट ट्वेल्व से डिवाइड होने वाला number, that is our one twenty, that is our one twenty. Okay, I hope you understood dear students. And अगर कोई भी डाउट है, समझ में नहीं आया तो comment section पर कमेंट करके मुझे बता सकते हो। So don't forget to subscribe our channel. अगर अच्छा लग रहा है बच्चों तो जल्दी से Subscribe करो। नेक्स्ट नंबर हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। तो देखो फाइव, क्वेश्चन नंबर फाइव क्या बोला है, determine the greatest three digit number. अभी हम यहाँ पर हमें क्या करना है, थ्री डिजिट वाला बड़ा नंबर निकालना है। तो उसके लिए हमें क्या दिया गया है यहाँ पर, एट टेन ट्वेल्व, टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू टू जा फोर फाइव, टू थ्री जा सिक्स, टू वन जा टू, फाइव एक प्राइम नंबर है, थ्री भी एक प्राइम नंबर है, थ्री वन जा थ्री, बचा कितना फाइव, तो फाइव वन जा फाइव। तो ये सभी को मल्टीप्लाई कर देंगे, two into two into two into three into five, two two जा फोर, फोर टू जा एट, एट थ्री जा twenty four, twenty four into five कर दो, ट्वेंटी फाइव टू जा टेन, इलेवन ट्वेल्व, तो कितना है वन ट्वेंटी। तो वन ट्वेंटी में ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट नंबर कौन सा है? ओके, तो हमें क्या बोला है, ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट नंबर, तो वन ट्वेंटी इंटू हम कर देंगे सेवन करके देखते हैं, सेवन जीरो जा जीरो, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन वन जा seven one eight. Next one twenty into eight करके देखते हैं, एट जीरो जा जीरो, एट टू जा सिक्सटीन, एट वन जा एट वन नाइन, नाइन सिक्सटी आया। वन ट्वेंटी इंटू नाइन करके देखते हैं, one twenty into nine, nine zero जा जीरो, नाइन टू जा एटीन, नाइन वन जा नाइन वन टेन। तो यहाँ पर देखो फोर डिजिट वाला नंबर चले आ रहा है। ओके, हमें क्या बोला था, थ्री डिजिट वाला ही नंबर बोला था, तो थ्री डिजिट वाला अगर नंबर देखेंगे ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट नंबर, तो वो क्या है हमारा नाइन हंड्रेड सिक्सटी है। ओके, तो ये जो वन ट्वेंटी था ये वाला एट से भी डिवाइड हो रहा था, टेन से भी डिवाइड हो रहा था, ट्वेल्व से भी डिवाइड हो रहा था। हमें क्या बोला, ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट नंबर, कि ऐसा एक थ्री डिजिट वाला नंबर ढूंढ के लाओ जो कि एट से टेन से ट्वेल्व से तो डिवाइड होगा, बट वो थ्री डिजिट वाला ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट नंबर होगा। ओके, तो वो था हम लोग का nine hundred sixty. I hope you understood. अगर कोई भी डाउट है तो नीचे comment section पर कमेंट करके मुझे बता सकते हो।
एंड अगर कोई भी डाउट है कमेंट कर सकते हो एंड उसी के साथ हमारे चैनल को Subscribe कर सकते हो। Don't forget to subscribe our channel dear students. Next six number, तो देखो क्या बोला गया है यहाँ पर कि जो ट्रैफिक लाइट है थ्री डिफरेंट रोड में है। मान लो यहाँ पर एक ट्रैफिक लाइट है, यहाँ पर एक ट्रैफिक लाइट है, यहाँ पर एक ट्रैफिक लाइट है। यहाँ से एक रास्ता जाता है, यहाँ से एक रास्ता जाता है, यहाँ से एक रास्ता जाता है। तो the traffic light are three different roads at three different roads crossing change, change after every 48 second, 72 second, 108 second. तो ये वाला मान लेते हैं, ये 48 सेकंड के बाद ये चेंज हो रहा है, ये 72 सेकंड के बाद ये लाइट क्या हो रहा है, इन दोनों में चेंज हो रहा है, मतलब रेड लाइट ग्लो हो रहा है। ये वाला 108 सेकंड के बाद यहाँ पर क्या हो रहा है, लाइट ग्लो हो रहा है। अगर ये तीनों ही लाइट रेड लाइट कब जले थे ना, 7 बजे। ये वाला रेड कब हुआ था ना, सुबह के 7 बजे। ये वाला भी रेड हुआ था एंड ये वाला भी रेड हुआ था। ये वाला लाइट कितना बजे, ये तीनों ही लाइट जो एक साथ हुए थे वो कितना बजे, 7 बजे, सुबह के 7 बजे ये क्या हुआ था, तीनों ही जो ट्रैफिक लाइट है एक साथ रेड कलर शो किया था। तो अगर इनका हर एक के बीच में अगर 48 सेकंड, 72 सेकंड एंड 108 सेकंड का गैप है, तो फिर से ये जो लाइट है फिर से एक साथ तीनों लाइट कब ग्लो करेंगे, एक साथ फिर से लाइट कब ग्लो करेंगे। तो इसी के लिए हम क्या करेंगे, फिर से एलसीएम 48, 72, 108, टू टू जा फोर, टू फोर जा एट, टू थ्री जा सिक्स, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू फाइव जा टेन, टू फोर जा एट, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू वन जा टू, टू एट जा सिक्सटीन, टू टू जा फोर, तो टू सेवन जा फोर्टीन, टू टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू नाइन जा एटीन, ट्वेंटी सेवन का ट्वेंटी सेवन, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, यहाँ पर बचा टू, टू वन जा टू, यहाँ पर है थ्री, थ्री वन जा थ्री। तो अभी हमें क्या करना है, नेक्स्ट ये सभी को मल्टीप्लाई कर देना है। Two into two into two into three into three into two into three, multiply कर देंगे। टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर थ्री जा ट्वेंटी फोर थ्री जा थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री टू जा six one seventy two, seventy two आया। सेवेंटी टू के साथ अभी क्या करेंगे, यहाँ पर देखो इतना तक हम पहले ही कर चुके थे। टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर एंड ये थ्री के साथ मल्टीप्लाई किए तो कितना आया सेवेंटी टू, सेवेंटी टू के साथ ये टू को मल्टीप्लाई करेंगे, टू टू जा फोर, सेवन टू जा फोर्टीन, वन फोर्टी फोर। फिर कितना बचा, ये थ्री बचा है तो one forty four into three करेंगे, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फोर जा ट्वेल्व वन थर्टीन, थ्री फोर जा ट्वेल्व वन थर्टीन, तो यहाँ पर बचे थ्री वन जा थ्री वन फोर, यहाँ पर कितना आया four hundred thirty two seconds. Okay, हमें क्वेश्चन में क्या बोला है, at what time will they change simultaneously again. तो 432 सेकेंड्स के बाद ये वाला क्या होगा ना, हम लोग का ये चेंज हो जाएगा। तो इसे अगर हम मिनट्स में चेंज करेंगे तो कितना, तो देखो तो यहाँ पर कितना है 432, तो 432 को डिवाइड कर दो 60 से। 1 मिनट कितना सेकंड होता है बच्चों, 60 सेकेंड। 1 मिनट कितना होता है बच्चों, 60 सेकेंड्स। तो दैट्स वाई यहाँ पर हम लोग का क्या हो जाएगा, हम यहाँ पर करेंगे सिक्सटी सेवन जा सेवन सिक्स जा forty two. Okay, so that's why हम क्या करेंगे, हम लेंगे सेवन जा सिक्सटी सेवन जा, टू से जीरो गया तो टू, थ्री से टू गया तो वन, तो इतना हम लोग का क्या है रिमाइंडर। सेवन मिनट ट्वेल्व सेकेंड के बाद क्या होगा, वो तीनों ही ट्रैफिक लाइट में फिर से कौन सा लाइट ग्लो करेगा, जो लाइट था वो सेम लाइट ग्लो करेगा, चाहे वो रेड में था या ग्रीन में था या येलो में था। तो सात मिनट ट्वेल्व सेकेंड के बाद क्या होगा ना, ये ट्रैफिक लाइट फिर से ग्लो करना शुरू कर देगा, एक साथ फिर से ये तीनों ग्लो करेगा। Okay, I hope you understood बच्चों। अगर कोई भी डाउट है तो comment section पर कमेंट कर सकते हो। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर से मिलेंगे एंड नेक्स्ट नंबर हम वही नेक्स्ट वीडियोस में हम डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं दूसरे नंबर के साथ। And don't forget to subscribe our channel.